हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग तो एक बार फिर स्वागत आपका अनकेडिमी स्टूडियो जुडियो जुडियो में आपका अपना गोर्ण आपके सामने आज रहूं तो गैज आज मैं आपको एक थोड़ा सा थोड़ा सा लेक्चर देने वाला हूं कि मैंने देखा है कई कि बच्चे अपने एक्जाम से पहले गवरा जाते हैं कुइट कर लेते हैं तो अपने वह इस वीडियो के मादधर न से मापकी रना हूं तो चली इस्टार्ट करते हैं तो आगे पढ़ने से पहले मैं थोड़ा था इंट्रोड़क्शन देना चाहूं अपने बारे में मेरा अपने इस तेनियोर में इसने कार्रेकाल में मैं करीब 15 जारते जादा स्टुएंट्स को टीच कर चुका हूं जो आज केट और इस में वर्किंग में अपार्ट फॉम देट आइम दा मोटिवेशन स्पीकर और कई सारे इंस्ट्टूट्स के अंदर स्टूट्स के लाभा मैं कई बार निकाला हुआ है इसके लाभा मैं कई प्यासिस के एक्जाम को निकाल चुका हूँ और प्येस्ट वर्किंग में भी रह चुका हूँ आपको मेरे वीडियो अगर अच्छे लग रहे हैं आपको लगता है कि गौरफ सार के साथ जुड़ते कोई अच्छा हो सकता है तो गाइस मुझे इस लिक पर फॉलो करिए ताकि आपको लेटेस अपडेट वगरा मिलते रहे हैं है और बने सब प्लेट वर्किंग में पर रहें वहां पर सकते चिंसे आप पर सकते इंसपाय रुसब्सक्तेंग अगर आप अनकेडमी का सब्सक्रिचन लीटे incidents देखने वाली है कि इसक्常 है नौक भूजाहर हो की के लावा हमकी ब्रांच होगी, ठीक, नाव, अनकेडमी प्लस, मैं कई बार अनकेडमी प्लस के बारे में पहले भी आपको बता चुका हूँ, मेरे प्रिविएस वीडियो में इसको डेटेल में समझा है, अनकेडमी प्लस एक ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां प अपने हसाब से टाइमिंग को सेलेट करिए और अपने उसी अकोड़े आपको आपकी क्लास मिलने वाली है, लेंगुज की यहापे चोईस आपके पास आप जिस लेंगुज में पढ़ना चाहते है उसमें अपने फैकल्टी को फॉलो करिए, इंग्लिश मिलेगी, इंदी मि कोचिंग में हो, तो ओफलाइन कोचिंग में हम लोगों को मालनो कोई सब्जक्ट चल रहा है, एक महीने मालनो सौम खथम हो गया, उसके बाद फैकल्टी चली जाएगी, और आपके मालनो कोई डाउट रह गए है या आपको मालनो कोई कॉछ निया था, तो आप उसको कैसे तो यहां पर यही सबसे बेस्ट पार्ट है कि आपको आपके जो वीडियो लेक्चर है वो रिकॉर्डड फॉर्म में सेव हो जाएगी, आप उनको डाउनलोड कर सकते हो, और उन रिकॉर्डड लेक्चर को आप कई बार अपने लैप्टॉप पर अपने मॉबाइल पर आपको किसी कोचिंग में जाने की जरूत ने घर बैठे बैठे, आप फैकल्टी से अपने डाउट के लिए कर सकते हैं चैट के उबर, आप इंट्रक्टिव पोल्स में हिस्ता ले सकते हैं, मतलब जो भी फैकल्टी ने कोशन दिया, वसमें आप अपने आंसर पूट कर सकते और चेक कर सकते हैं आपका अंसर कहा है, तब बैस तिंग, मैंड इट बीज बैस, जो बैस पार अभी तब मुझे लगाया अने प्लस का हो यह है, कि लर्न एनिवेर अनिटाइम, आपको जम बन करें तब पढ़िये, आजकल शादियों का सीजन है, मान लीज आपके कजन की आपके का यहां पर अपना लैप्टाप ओपन करिये, मोबाइल ओपन करिये, नेट गनेट करिये और अलना लेक्टर लेना चालू करिये, तो यहां पर आपकी कोई भी क्लास मिस नीए और जो इस अनकेडिवी प्लस का सबसे बैठीन पार्ट है, सबजमारे गाईज, नाओ, मेरे प्रिविएस वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं, आपको यह वीडियो जो मैं पताने जारू अच्छा लगता है, तो गाईज, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, और इस आप सब्सक्रिशन लेना चाहेंगे, तो गाईज, फॉर एंग्जांपल, यहां पर कही तरह क प्रिविए जो अभी तक 40,000 शोरी थी, कितने जाएगी? 36,000 रुपे, तो according to your requirement, आप सब्सक्रिशन को चूज कर सकते हैं, हर सब्सक्रिशन पर, for example, 12 महीने की बात करें, तो 12 महीने की प्रिविए 25,000 है, जैसे आप GPS लाइज, यह मेरा रेफरल कोड है, जैसे आप GPS को डाले सब्सक्रिशन करेंगे GPS लाइज, आपको इंस्टेंट 10% का डिसकांट मिल जागा, और कितनी रजाएगी, फीज 22,500, तो according to your requirement, आप 1 महीने का, 3 महीने का, 6 महीने का, सब्सक्रिशन, जैसा सब्सक्रिशन चाते हो, यह सब्सक्रिशन आप ले सकते हो, ठीक है, गाईज, ना, आप लोड करिये, डाउनलोड करके आप जैसे भी, जिस सेक्षन को चूज करना चाहरा है, तो गेट को यह से सलेट करिए, आप EAC की प्रपरिशन करना यह से सलेट करिए, और अपने फैवरेट फैगल्टी से पढ़िए और आगबढ़िए, तो चली गाईज, स्टार्ट कर यह अपने लक्स हिज़े भठक जाते हैं, तो पहले एक कहानी सुनाना चाहता हूं मैं आपको, एक छोटी दी कहानी एक पार क्या था, एक वरकर था, यह जो वरकर है, यह क्या करता है, यह मकान बनाता है, यह एक तरह का राज मिस्त्री है, राज मिस्त्री है आप लोग प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् इसके जॉप को पता लाइसने हैं तो इसना सोचा कि काम कर गर के थक चुका था पर 30 साल किससी जॉब हो गई ती तो इसने सोचा कि चलो gel department के बारे मुठ रिटार्मेट शुचा कि चलो रिटार्मेंट के बारे मथोज चलो unless बॉस के पास अपना रेजिगनेशन लेटर लेके बॉस के पास पहुंच गया और बॉस से बोलता है कि सर जैसे कि आप देख पारे हो कि अब मैं बुड़ा होता जा रहा हूं दीरे तो मैं सोच रहा हूं कि बच्चे वी उमर जो है बॉस ने सोचा कि जाते याते इससे काम निकलवा लेते हैं तो उसने बोला कि ठीक है भईी तुमने सोच लिया है कि तुम्हें रेजिगनेशन देना है मतलब अपनी जॉब छोड़नी है तो एक काम करो यार एक छोटा का प्रोजजक्त आया हुआ है, तुमने इतने सालों से काम कर रहे हो, तुमने दो तीन तीन साल की प्रोजट मेरे I Corona की है, एक छोटा का आट महीने राए हुआ उसको निट आफ़ा हुआ उसको निट आदो उसके ढट वास बॉस ना उस वर्कर से बोली, उस कारीगर से, उस मिस्तरी से बोली कि आठ महीने का छोटा ता प्रोजेक्ट है इसको और बना दो, उसकाल आपको जो मन कर रहा है करो मैं आपको नहीं रोगूँगा, अब बही बॉस था, बॉस की बात वो टाल नहीं सकता था, उसने बोला कि ठीक है सर, चलिए, आप बोल ले तो कर लेता हूँ मैं, तो उसने वो काम बॉस से ले लिया, ठीक है, उसने एक आठ मन्त का जो प्रोजेक्ट था, एट मन्त का जो प्रोजेक्ट था, वो एट मन्त का प्रोजेक्ट उसने ले लिया, लेकिन अब सुनिए क्या हुआ, चूंक पूरी शिद्धत से जो पहले काम करता था उस तरह से काम नहीं करता था क्यों कि इसने मन बना लिया था कि यार मुझे तो चुट्टी चाहिए थी बॉस ने जबरत्स्ती काम दे दिया है चलो यार निट्टा दे तो निट्टाने वाला काम कर रहा था वो पहले वाली शाइनिंग नहीं थी वो पहले वाला टच नहीं था वो पहले वाली फिनिशिंग नहीं थी सिर्फ और सिर्फ काम कर रहा था तो गाइस क्या होता है दीरे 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 ये काम करता जाता है करता जाता है और आठ महीने की मेहनत के बाद एक मकान बन के तयार होता है ठीक तो ये अपने बॉस को बुलाता है कि सर आई ये मकान बन गया है और एक बार चेक कर लिजे तो आठ मीने का बस ने बॉस को कॉल गिया कि सर मकान बन चुका है आप आईए प्लीज को चेक करिए तो बॉस बोलता है ठीक है मैं कल आता हूँ तो बॉस अगले दिए उस मकान को देखने जाता है बॉस आरम से बैठ के उस मकान को देखता है मुआयना करता है थोड़ी बहुत दिरवा बैठता है बात करता है उससे और बात करने के बाद जब वो बहार जाता है बॉस तो बॉस बहार जाते हुए उस मकान की चाबी उस वरकर को देता है उस लेवर को देता है, उस कारीगर को देता है और बोलता है कि भाई, तूने 35 साल मेरे यां काम किया, तो ये जो मकान तूने बनाया है, ये मेरी तरफ से 35 साल की मेनत का गिफ्ट है तेरे लिए, बॉस ने बोला, ये मकान मेरी तरफ से तेरे लिए 35 साल की मेनत का तौफा है, बैठ गया town जा चुक्का काई वो जमीन परे डाया और आपने आप सए कोशन करने लगा अँवर में निगहासू आजब हा गयों दो काश ये मकान में उसी महरत से बनाता जो मैंने दूसरे लोगों के लिए बनाया, काश ये मकान में उसी फिनिशिंग उसी टस से बनाता जो मैंने दूसरों के लिए बनाया, तो आज मैं अपने ही मकान को बहुत बैतर बना सकता था, लेकिंग ये मकान कैसा बनाया तो उसने बिना इंट्रेस्ट के, इंट्रेस्ट ही नहीं आ रहा था क्योंकि उसने सोच लिया था कि यार पता नहीं क्या हो रहा है पता नहीं किसका मकान है तो guys, same thing is happening with you यही काम आप लोग भी करते हो इस कहानी से मेंकिनी को मिल रहा है guys, इस कहानी से में इतना सीखने को मिल रहा है कि इस बंदे ने इस बंदे ने जब इसके boss ने Ones को काम दिया एक्स्टर आठ महीने हो गाम तो इसने पहली सोच लिया यार पता नहीं किसका गाम है जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो आप IES की प्रिपरेशन कर रहे हो तो अपनी प्रिपरेशन में बिलीव करिए रिजल्ट में बिलीव मत करिए रिजल्ट क्या होगा वो बाद ना आएगा मैं नहीं पता है हम इसका मकान वार कुछ नहीं पता हैं तो मेरे बच्चों रधर कि आप कुिट कर जाओ कि यार पता नहीं किसका मकान बनाना है पतानी गेट का रिजल्ट के आएअगा इससे बैयतर यह है कि आप उपने एफ़र्ट पर फोकस करो ना कि रिजल्ट पर क्यों कि result आएगा आपके efforts से आपके efforts में दम होगी तभी result आएगा सर तो हमेशा हमें ध्यान देना चाहिए efforts में quit करने चो कुछ नहीं होने वाला इस बंदे ने क्या गलती करी थी इस बंदे ने यही गलती करी कि इसने result पहली सोच लिया कि पता नहीं किसका मकान है जबकि वो किसका मकान बना रहता अपना खुद का ही मकान बना रहता तो guys आप लोग जो मेहनत कर रहे हो ना जो आज आप coaching जाते हो दिन रात मेहनत करके पढ़ते हो तो guys वो आप अपनी लिये ही पढ़ रहे हो आप अपना मकान कितने डालने मुझे जितने efforts डालोगे उतना ही अच्छा होगा इसलिए believe करना अपने efforts पर ना कि result पर इस बंदी की यही गलती थी कि इसलिए result पहले ही सोच लिया हो मेरे बच्चों आप लोग आप लोग हिंदुस्तान में रहते हो है ना हिंदुस्तान की धरा पर आप लोग रहते हो हमारे हिंदुस्तान की धरा में कनिया जी ने बोला है कि कर्म कर फल की इच्छा मत कर इस बंदी ने फल पहले ही सोच लिया है भाई बवान बोलते हैं कि कर्म करो फल की इच्छा मत करो फल तो मैं दूँगा और तुम करम ही नहीं कर रहे हो, तुम फल पर डारेक्टली पहुंच जा रहे हो, तो मेरे बच्चों फल पर नहीं पहुंचना आपको, आपको एफट्स पर ध्यान देना है, क्या बोला तनिया जी नहीं, कर्म कर फल की इक्छा मत कर, तो कर्म कर, जैसे कर्म करोगे वैसे फल म करते हो आपको लगता है कि या ड्हाई में बचे पता नहीं क्या हो गया मैं बता रहे हूं धाई मईने डंग से पढ़ने बैट गए ना डंग से अगर आपने सारी एनर्जी को चैनलाइस कर लिया सारी दुनियादारी गूल के अपने एफ़र्ट्स में अगर आप लग गए न आपके तो मेरे बच्चों एक सब्जेक्ट आपका सिलेबा एक सब्जेक्ट छोटा था आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा एक टॉपिक कोई छूटिक तो मुझा आते ही नहीं मेरा गेट नहीं निकलेगा तो इन छोटी-छोटी बातों को नेगलेट करना चालू करो अपने एफट्स पर काम करो तो जतना अच्छा एफट्स पुट कर सकते हो जतनी महनत कर सकते हो अभी कर लो 30 महीने मीरे बच्चों और मैं बता रहा हूँ जिस तरह से इस बंदे नहीं गलती करी आप अपने लिए पढ़ाई कर रहे हो, इसलिए जितनी अच्छे ते शिंतर से पढ़ाई करोगे, उतना ही बैतरी आपका रिजल्ट आने वाला है मेरे बच्चों, तो इसलिए प्लीज, प्लीज, सुन लो इस काहनी से यही सीखनों को मिलता है कि पहले से मस सोचो कि आपका से आपको क्या होगी आफिपों को करना है अपने मिहनत पर विलीव करना और आगे बढड़ना है दाई महीने बच्चे भी गेट के गिजाम के है चैनलइज कर लो पनी सारी इनर्जीज गो और जितनी मेहनत कर सकते हो सारी मेहनत जहुप दो आज सोजमारी बात और इस बंदे की तरह गलती मत करना कि ये सोचर पता नहीं किसका मकान बना रहो आप लोग अपना ही मकान बना रहो तो जितनी शिद्धस से इसको बनाईने उतनी शाहिने किसमा आने वाली है तो I hope कि आपको इस वीडियो का मतलब सोज में आएगो Thank you guys for watching this video तो please don't quit before your exam मेहनत करिए, quit करने की बिल्कुल भी आवशकता नहीं है आप सब कुछ कर सकते हैं बस believe करिए अपनी मेहनत के उपद ठीके guys, एक बात हमेशा याद रखेगा इस जिन जीवन में आपको कोई हरा सकता है तो वो आप खुद है तो अपने आप से मत हरिए आगे बढ़िए, लाइव में मेहनत करिए और आप जरूर आगे जाएगे Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद, जय बारत और गाइस जाने से बहले लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए, बागी जो लोग नीडी लोग है उनको मेरा ये कोड फॉरवड कर दीजे GPS लाइक, जैसे आप इस कोड को डालेंगे आपको 10% का instant discount भिल जागा तो चलिए गाइस, मिलते हैं, नेक्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच